वल्कम तोस्तों टो ए न्यूव वीडियो मैंने कहा था मेरा जो यूट्यो स्टूडियो है वो बन रहा है और उसका मैं टूट दूँगा तो चलिए एक जलक में दे देता हूँ अभी मैं हूँ बेड्रूम पे जा रहा हूँ स्टूडियो की तरब सबसे पहला आप लोग देख सकते हैं एक छोटा सा टूइलेट एटाच है यह स्टूडियो के साथ में बहुत लोग नहीं रखते हैं लेकिन मैंने प्रिफर किया रखना अभी स्टूडियो के अंदर जाएंगे तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इस इस दा मेन वाल जहाँ पे मैं चेयर रखके टेविल रखके यह बैक्गराउंड बना के यहाँ पे वीडियो बनाने वाला हूँ अभी थोरा सा अपोजिट में दिखा देता हूँ यह सामने देख रहे हैं ट्राइपोड रहेगा मतलब यहाँ पे रहेगा ट्राइपोड एंड चेयर रहेगा तो रहासा दूर से मैं दिखाता हूँ आपको अच्छे से समझ में आ जाए सो देखिए सामने रहेगा ऐसा ट्राइपोड वहापे चेयर रहेगा सामने टेविल रहेगा सामने वाला जो वाल है एंड ये वाला वाल दोनों को मैंने green paint किया है ताकि कभी भी green screen का ज़रुवत पड़े तो ये दोनों वाल में से कोई भी वाल में मैं वीडियो बना सकता हूँ और अभी the main thing ceiling अभी तक नहीं लगाए ये जो setup है ये temporary है ये जो light से temporary ऐसा लगाया गया है light और बढ़ेंगे और ज़्यादा light room पे आएगा ये अभी उपर teen का sheet है यहाँ पे wooden fall ceiling आने वाला है लेकिन जब तक wooden fall ceiling नहीं लगता है थोड़ा time लग जाएगा तब तक के लिए ये temporary lighting में ने arrangement कर लिया यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग अब लोग देख सकते हैं ये pine tree का wood है ये यहाँ पे बाहर रखा है थोड़ा सा सूकने के लिए जब ये अच्छे से सूक जाएगा तब इससे fall ceiling बनाया जाए तब एक छोटा सा studio था ये कोई studio टूर में नहीं बोल सकता जस्ट एक जलक दिखाया जैसे जैसे काम होता जाएगा आपको मैं थोड़ा थोड़ा दिखाता रहूंगा मेरे खियासे एक या दो हफते के अंदर काम कंप्लीट हो जाना चाहिए तब अच्छा सा studio बन जाएगा हाँ छोटा सा बट efficient बनेगा मैं आपको बोल सकता हूँ क्योंकि बहुत सारे वीडियो आने वाले हैं बहुत सारे products भी आ गए हैं मेरे बास so one by one वीडियो आएंगे थोड़ा सा eco का issue मैंने face किया है मैं कोशिश कर रहा हूँ कैसे उसको sort out किया जा सकता है चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई और हाँ चैनल को subscribe करके जरूर रखिए क्योंकि बहुत सारे नए वीडियो आने वाले हैं